नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है, देखिए हमने एक छोटा सा amplifier बनाया है। यहाँ पर हमने देखिए दो स्पीकर लगाए हैं, इसमें से दो वायर निकाल ली चार्जर में से, और यहाँ पर हमने ये aux cable, और यहाँ पर देखिए mobile charger के अंदर ही सारा हमने सामान फिट कर दिया है और बहुत बढ़िया amplifier बनाया। तो देखिए मैं यहाँ पर एसी के अंदर प्लग कर देता हूँ चार्जर को। यहाँ पर देखिए साउंड देखिए आ चुका है, और यहाँ पर मैं अब आपको इसका साउंड भी सुनाता हूँ। तो ये वाला हमने जो यूएसबी बनाया था इससे ही हम टेस्ट करेंगे। तो ये हमने लगा दिया यहाँ पर हमारा मेमोरी कार्ड, और ये देखिए तो इसके अंदर हम सॉन्ग को जो है चेंज कर लेते हैं और यहाँ पर ऑक्सीलेट लगा देते हैं। तो ये देखिए इसका साउंड, ये देखिए। तो देखिए दोस्तों इसका साउंड भी काफ़ी अच्छा है। और आप अगर एक छोटा सा amplifier बनाना चाहते हैं तो बहुत बढ़िया amplifier बनेगा। बस यहाँ पर आपको क्या करना है, सिर्फ यहाँ पर देखिए मैं अब आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ। ये जो हमारा चार्जर है ये किस तरीके से हमने इसको बनाया है। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको करता हूँ ओपन, और यहाँ पर आपको ये, और ये एक, एक चीज़ दोस्तों, जब आप इसको amplifier को बनाएंगे तो यहाँ पर आपको चार्जर हमेशा याद रखना है कि आपको चार्जर जो है एक से दो एम्पियर का ही लेना है। ये देखिए अब मैं इसको बाहर निकाल के आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने इसे सेट करा है। देखिए जो स्पीकर वायर है वहाँ पर 8403 का board लगाया है, और यहाँ पर जो आउटपुट पे जो कैपेसिटर होता है हमारा यूएसबी के पाँच वोल्ट के लिए, वहाँ पर देखिए हमने ये पाँच वोल्ट के कनेक्शन लगा दिए हैं। और ये हमारा ऑक्स वायर है जो हमारा यहाँ देखिए यहाँ लिखा हुआ है लेफ्ट राइट, और यहाँ पर ये हमारा टी पॉइंट जो है, तो यहाँ पर जो हमने ग्राउंड लगा दिया है, देखिए ये ऑक्स पॉइंट है हमारा। तो इस तरीके से हमने एक चार्जर के अंदर ही सारा सर्किट फिट कर दिया है देखिए, और हमारा बहुत बढ़िया amplifier बना है और बहुत बढ़िया वर्क कर रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आप जो है एक छोटे से चार्जर के अंदर ही सारा जो सामान है वो फिट कर सकते हैं और एक बढ़िया चार्जर से एक amplifier बना सकते हैं, और साउंड भी इसका काफ़ी अच्छा आएगा। और यहाँ पर आप जो है स्पीकर देखिए ये पाँच पाँच वाट के स्पीकर जो है फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर 8403 में जो है आप पाँच वाट और या आपके तीन वाट या सात वाट के स्पीकर लगा सकते हैं, एकदम बढ़िया वर्क करते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से लगाया था हमने, मैं आपको जूम करके भी दिखा देता हूँ। ये देखिए आपको इससे जो कनेक्शन बिल्कुल पास पता लग जाएंगे। देखिए ये स्पीकर के वायर हो गए हमारे, ये ऑक्स के वायर हो गए, ये सप्लाई के वायर हो गए, और यहाँ पर आउटपुट पे हमने कैपेसिटर को चेंज कर दिया था, यानी कि यहाँ पर जो कैपेसिटर लगा हुआ था हमारा हंड्रेड यू एफ, हमने यहाँ पर चार सत्तर यू एफ का और सोलह वोल्ट का कैपेसिटर लगाया था।
बाकी हमारा सारा सर्किट सेम है देखिए, लेकिन आपको एक चीज़ हमेशा याद रखा है कि आपको चार्जर जो है वो हमेशा एक या दो एम्पियर का ही लेना है, तभी ये board जो है अच्छी तरह से लोड ले पाता है। तो दोस्तों देखिए, वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन को जोड़ दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।